आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। इसमें हमसे क्या करें, समाकलन करें, ठीक है। और हमें किसका समाकलन करना है, dx बटे में तीन प्लस पाँच साइन x का। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हम यहाँ पे मान लेते हैं, माना i बराबर समाकलन dx और बटे में क्या आएगा, तीन प्लस पाँच साइन x, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, समाकलन dx बटे में तीन प्लस पाँच साइन x की जगह पर मैं सूत्र खोलूंगा दो टेन एक्स बटे दो बटे में one plus tan square x बटे में दो, क्योंकि साइन टू एक्स का क्या सूत्र होता है, साइन टू एक्स का सूत्र होता है टू टेन एक्स और बटे में वन प्लस का टेन स्क्वायर एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर टू एक्स है तो यहाँ एक्स होता है, लेकिन अगर यहाँ पर एक्स हो तो यहाँ पर एक्स बटे दो हो जाता है, ठीक है। तो इसके बाद ये हमारा किसके बराबर हो जाएगा, ये हमारा बराबर हो जाएगा समाकलन dx और इसके बटे में क्या आएगा, देखिए यहाँ नीचे से मैं one plus tan square x बटे दो एलसीएम ले लूँगा, तो यहाँ ऊपर हमारा कितना हो जाएगा, देखिए तीन, इसकी गुणा हो जाएगी one plus tan square x बटे दो में, फिर प्लस पाँच, इसकी गुणा हो जाएगी दो टेन एक्स बटे दो में, ठीक है। और इसके बाद क्या होगा कि ये जो नीचे एलसीएम मैंने लिया है one plus tan square x by two, ये पलट के यहाँ पहुँच जाएगा डी एक्स के पास, तो ये कितना हो जाएगा समाकलन one plus tan square x बटे में दो, ठीक है, और डी एक्स, और इसके बटे में क्या आएगा बताइए, इसके बटे में यहाँ से आ जाएगा आपका तीन के अंदर गुणा होगी तो कितना आएगा तीन एकम तीन प्लस तीन टेन स्क्वायर एक्स बटे में दो, फिर प्लस पाँच दूनी कितना हो जाएगा दस टेन एक्स बटे में दो। अब देखिए one plus tan square x जो है, one plus tan square x किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर एक्स के, लेकिन यहाँ पर एक्स बटे दो है तो ये हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर एक्स बटे में दो और डी एक्स, ठीक है। और बटे में क्या आएगा देखिए यहाँ से ये हो गया आपका तीन टेन स्क्वायर एक्स बटे दो, तीन टेन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस दस टेन एक्स बटे दो और प्लस का कितना हो जाएगा? तीन, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे हम, टेन एक्स बटे में दो को हम टी मान लेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर आपका आ जाएगा टेन एक्स बटे दो में दो को हम टी मानेंगे तो कि अवकलन करने पर क्या आएगा, सेक स्क्वायर एक्स बटे में दो और फिर एक्स बटे दो का अवकलन कितना होगा, एक बटे में दो बराबर डी टी बटे में डी एक्स। तो यहाँ से बताइए कितना आ जाएगा मान, सेक स्क्वायर एक्स बटे में दो और डी एक्स इसका मान आ जाएगा दो डी टी, ठीक है। तो अब हमारी जो समीकरण है आई बराबर क्या हो जाएगा, समाकलन ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे दो डी टी, ठीक है, और बटे में क्या आएगा, तीन टी स्क्वायर प्लस दस टी प्लस तीन, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसको कैसे सरल करेंगे, यहाँ से जो ये दो टी स्क्वायर प्लस दस टी प्लस तीन है इसको मैं पूर्ण वर्ग बनाऊंगा। तो कि कैसे बनाएंगे पूर्ण वर्ग, दो टी स्क्वायर प्लस दस टी प्लस का तीन, इसको पूर्ण वर्ग बनाने के लिए तीन कॉमन लेना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा ये टी स्क्वायर प्लस का दस बटे तीन टी और प्लस का तीन बटे दस, तीन बटे तीन यानी कि एक हो जाएगा ये, इसको मैं ठीक कर देता हूँ, ये आपका एक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन कॉमन लिया है ना हमने, तो ये आपका एक हो जाएगा। चलिए अब इसके बाद तीन टी स्क्वायर तो है ही है, और दस बटे तीन टी को मैं कैसे लिख सकता हूँ, दो गुणा टी गुणा, फिर क्या लिखूंगा बताइए, क्योंकि मुझे दो के गुणज में लिखना है, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे पाँच बटे तीन, ठीक है, तभी तो पाँच दूनी दस बटे तीन आएगा। फिर प्लस यहाँ से क्या आ जाएगा, इसका मतलब पाँच बटे तीन का स्क्वायर मुझे जोड़ना पड़ेगा, यानी कि पच्चीस बटे नौ मुझे जोड़ना पड़ेगा और पच्चीस बटे नौ ही मुझे घटाना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों ये किसके बराबर हो जाएगा, तीन, और ये हो जाएगा आपका टी प्लस पाँच बटे तीन का होल स्क्वायर, एक तो ये हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ तक तो आप ले चुके हैं A square plus B square plus two A B, अब ये रह गया तो नौ एकम नौ, नौ और ये कितना हो जाएगा माइनस का पच्चीस प्लस का नौ और बटे में कितना आएगा नौ आ जाएगा, ठीक है। तो ये किसके बराबर हो जाएगा बताइए, तीन, ये हो जाएगा आपका टी प्लस पाँच बटे तीन का होल स्क्वायर माइनस पच्चीस में से नौ जाएगा तो सोलह बटे नौ, यानी कि ये किसके बराबर हो जाएगा तीन टी प्लस पाँच बटे तीन इसका होल स्क्वायर, और सोलह बटे नौ को मैं लिख सकता हूँ क्या बताइए, चार बटे तीन इस पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब हमारी समीकरण क्या बन जाएगी, आई बराबर हमारी समीकरण बनेगी, देखिए एक बार ऊपर चलते हैं। यहाँ देखिए, ये दो तो बाहर आ जाएगा यहाँ से क्योंकि ये कांस्टेंट है। बस इसकी जगह बटे में हमें इसकी जगह पर ये लिख देंगे। तो ये आ जाएगा आपका दो और बटे में तीन हमने बटे में से कॉमन लिया है। तो समाकलन dt और बटे में हो जाएगा आपका t प्लस पाँच बटे तीन का होल स्क्वायर माइनस चार बटे तीन का होल स्क्वायर। अब ये जो सूत्र बना है, ये किसका सूत्र बना है? समाकलन dx बटे में a x square minus a square का। तो देखिए ये जो सूत्र हो जाता है, ये बराबर होता है एक बटे में दो ए लॉग ब्रैकेट मोड के अंदर x माइनस ए बटे में x प्लस ए और प्लस का c। तो यही सूत्र जब हम यहाँ पे लगाएँगे तो कितना हो जाएगा? I बराबर दो बटे तीन और ये हो जाएगा आपका, फिर इसमें गुणा होगी एक बटे दो और ए की जगह पे क्या है यहाँ पर? चार बटे तीन, ठीक है? और उसके बाद क्या आएगा? लॉग मॉड के अंदर x x यानी कि t प्लस पाँच बटे तीन और माइनस का चार बटे तीन, ठीक है? और फिर x यानी कि t प्लस पाँच बटे तीन और प्लस के चार बटे तीन, ठीक है? और प्लस का c c यहाँ पर समाकलन स्थिरांक है। अब देखिए, दो बटे तीन से ये दो बटे तीन कट जाएगा क्योंकि ये गुणा में है तो i बराबर आपका आ जाएगा एक बटे में चार लॉग, और ये कितना होगा बताइए, यहाँ पर ऊपर मैं एलसीएम ले सकता हूँ तीन तो तीन एलसीएम लेने से क्या होगा, ये हो जाएगा तीन टी प्लस पाँच माइनस का चार, ठीक है। इसी तरह से नीचे भी एलसीएम आ जाएगा, तो नीचे भी कितना आएगा एलसीएम, तीन आएगा, तो ऊपर कितना बचेगा बताइए, यहाँ बचेगा आपका तीन टी प्लस पाँच प्लस चार और प्लस का सी है ही है, तो फिर ये जो तीन है इस तीन से ये तीन कट जाएगा, तो i बराबर कितना आ जाएगा, एक बटे में चार लॉग, ये आ जाएगा आपका तीन टी और पाँच में से चार गया एक और पाँच और चार कितना हो जाएगा नौ, ठीक है, ये मॉड के अंदर है ही है और प्लस का सी। चलिए इसके बाद क्या हो जाएगा, i बराबर हो जाएगा आपका एक बटे में चार लॉग, और देखिए t का मान कितना है, t का मान हम रख देते हैं, t मैंने किसको माना था, t मैंने माना था टेन एक्स बटे में दो को, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ, क्या आ जाएगा तीन टेन एक्स बटे में दो प्लस का एक और बटे में भी क्या आएगा तीन टेन एक्स बटे में दो और प्लस का नौ और प्लस के सी, ये आपका उत्तर होगा। तो इस तरह से हल करके बता देंगे, ठीक है, ये आपका उत्तर होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।